मैं प्रियंका, आपका मेरे kitchen में स्वागत है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज हम चीज पिज़्ज़ा बनाएंगे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, हमने ये एक कटोरी हमने मैदा ले रखा है। आज हम चीज पिज़्ज़ा बनाएंगे। और देखिए, हमने ये चीजें ले रखी हैं। हमने ये जो बेकिंग पाउडर होता है, जो डिब्बे में आता है बेकिंग पाउडर, वो हमने ये बेकिंग पाउडर एक चम्मच ले रखा है। आधा चम्मच हमने ये मीठा सोडा, खाना सोडा जो बोलता है आम मतलब मिलता है, ये है। और हमने ये चीनी ले रखी है। अब इन सब चीजों को हम इसमें डाल देते हैं, आटे में डाल के अच्छे से मिला लेते हैं, ठीक है। और हमने ये खट्टी दही ले रखी है, दही खट्टी ही यूज करें। हमने ये खट्टी दही ले रखी है, ठीक है। अब इसको डाल के, दही डाल के अच्छे से हम आटे को गूंथ के तैयार कर लेंगे। देखिए, दही खट्टी होनी चाहिए। ऐसे करते हुए आटे को अच्छे से मसल के हम गूंथ के तैयार कर लेंगे। देखिए, इस तरह से आप चीज पिज़्ज़ा बनाएंगे, बहुत ही बेहतर बनके तैयार होगा। अब देखिए, इसे हम अच्छे से मिला लेते हैं। न्यू ईयर पे आप चीज पिज़्ज़ा जरूर बनाएं। देखिए, इस तरीके से हम करते हुए आटे को अच्छे से लगा के तैयार कर लेंगे। दही डाल के ही, दही बहुत ही खट्टी होनी चाहिए। देखिए, हमने बहुत खट्टी दही यूज किया है। अब ऐसे करते हुए हम ऐसे आटे को गूंथ के तैयार कर लेंगे। देखिए, आटा एकदम अच्छे से गूंथना चाहिए कि पिज्जा जो बनाए हम, चीज पिज्जा एकदम बेहतर बन के तैयार हो। देखिए, ऐसे ही थोड़ी सी और दही की जरूरत है, जो भी ये साइड में है दही लगा के, दही मतलब दही ही यूज करें। हमने खट्टी दही रखी है, तीन चार दिन की हमने दही रखी हुई थी, खूब खट्टी हो गई है। इससे आप बनाएंगे चीज पिज्जा, बहुत बेहतर बन के तैयार होगा। देखिए, अब इस थोड़ा सा साइड में है, इसमें भी हम थोड़ी सी दही डाल लेते हैं। देखिए, अब इसे अच्छे से मिला लेते हैं। अच्छे से मिला के आटे को हम तैयार कर लेंगे। देखिए, आटे को हमें अच्छे से पटक पटक के गूंथ के तैयार करना है। इस तरीके से हम कर लेंगे, करेंगे आटे को तैयार, तो जो चीज पिज्जा बनाएंगे बहुत ही बेहतर बनके तैयार होगा। आप देख सकते हैं, आटे को जितना पटक पटक के आप गूंथ के तैयार करेंगे उतना ही बेहतर चीज पिज्जा बनके तैयार होगा। अब इस पे हम थोड़ा सा तेल लगा लेते हैं। देखिए देखिए हमने आटे को सेट कर लिया। अब इसमें हम तेल, थोड़ा सा तेल ले लेंगे। तेल डालना जरूरी है, ज्यादा नहीं, थोड़ा सा ही। देखिए, हमने थोड़ा सा एक चम्मच के अनुसार हमने तेल ले लिया। अब इसे अच्छे से पटक पटक के हम आटे को गूंथ के तैयार करेंगे।
देखिए हमने तेल इसमें जो है डाल दिया है। अब इसे ऐसे ही इसे पटक पटक के हम आटे को गूंथ के तैयार कर लेंगे अच्छे से। हमने जो तेल डाला है देखिए कैसे ये हो रहा है, आप देख सकते हैं ये चिपक नहीं रहा हाथ में। हमने आटा जो डाल रखा है अच्छे से ऐसे ही पटक पटक के हम आटे को गूंथ के तैयार कर लेंगे। देखिए ऐसे ही आटे को गूंथना है, तभी अच्छे से जो चीज पिज़्ज़ा बना रहे हैं वो अच्छा बन के तैयार हो पाएगा। जितने अच्छे से आटे को पटक पटक के गूंथेंगे उतना ही अच्छा। देखिए ऐसे ही करते हुए इसे हम आटे को गूंथ लेंगे। देखिए हमने आटे को गूंथ के तैयार कर लिया। अब चलिए हम इसके बड़ी सी रोटी बना के तैयार करेंगे। आटे को रेस्ट नहीं करने के लिए रखना है। अब इसकी हम रोटी बनाना शुरू करेंगे। देखिए अब ये कैसे हाथों में लग रहा है। हल्का सा तेल लगा लेते हैं हाथ में कि ये चिपकेगा नहीं, और हम बड़ी सी रोटी बनाना शुरू करेंगे। देखिए हल्का सा तेल लगा लेते हैं हाथों पे। अब हम इसको टच करेंगे आटे को तो ये हाथों पे नहीं लगेगा। देखिए अब इसे हम ऐसे ही लगा देते हैं। देखिए हमने आपको नहीं दिखा पाया, भूल गए, नमक भी हमने डाला इसमें, हम नहीं दिखा पाए, वो वीडियो छूट गया है। इसमें हमने नमक भी डाला है, नमक भी डाल लीजिएगा, तभी अच्छे से चीज पिज्जा बनाएंगे तो फूलेगा। नमक रहता है, चीनी, खाना सोडा, बेकिंग सोडा। देखिए आप देख सकते हैं। अब चलिए बनाते हैं। देखिए आटे में से एक हम छोटा थोड़ा सा ले ले रहे हैं, इसे हम पतला सी पतला सा रोटी बनाएंगे इसका। देखिए और ये हम एक बड़ा सा इसमें से ले ले रहे हैं। देखिए एक हमने ये बड़ा सा ले लिया और एक हमने हल्का पतला सा ले लिया। अब इसको हम साइड में हटा देते हैं। देखिए इसको हम प्लेट में ले लेते हैं क्योंकि इधर थोड़ा जगह कम है इसलिए दिक्कत हो रही है। अब इसको हम साइड में हटा देते हैं। देखिए हमने ये सूखा आटा ले लिया है। अब इसमें हम लगा के अब इसकी हम बड़ी सी पतली सी रोटी तैयार करेंगे। देखिए हमने ये सूखा आटा लगा लिया, अब इसे हमने इस पे रख दिया। देखिए ऐसे करके इसे हमें बड़ा कर लेना है। इसे ऐसे ही करते हुए हम तब तक चूल्हे को ऑन कर देते हैं। हमने रखी है चूल्हे पे कढ़ाई। आज हम कढ़ाई में चीज पिज्जा बनाएंगे। देखिए अब इसे हम ऐसे ही करते हुए बड़ा सा बेल के तैयार कर लेंगे। देखिए ऐसे इसे हमें बड़ा करना है। ऐसे करते हुए हमें पतला सा करना है, मोटा नहीं होना चाहिए। देखिए ऐसे ही घुमाते हुए इसे हम बेल के तैयार कर लेंगे। बस इतना ही होना चाहिए। देखिए हमने इसे ऐसे तैयार कर लिया, फिसल रहा है। देखिए अब इसे हम डालेंगे कढ़ाई में।
देखिए अब हो गया। हम आपको दिखाते हैं, हमने इसे इतना बड़ा सा बेल के तैयार कर लिया है। ठीक ऐसे ही होना चाहिए, ना ज्यादा मोटा होना चाहिए ना ज्यादा पतला होना चाहिए, ठीक है। हमने रखी है चूल्हे पे कढ़ाई गर्म होने के लिए। देखिए हमने जो कढ़ाई रखी हुई है थोड़ा पास कर देते हैं, आपको दिख रहा होगा। अब इसमें हम थोड़ा सा इस मैदा जो आटा हमने ले रखा है इसमें से हम थोड़ा सा डाल के ऐसे ही कर देते हैं, हम तेल नहीं डालेंगे। इससे करने से ये होगा कि हम डालेंगे जो ये रोटी बड़ी सी हमने बनाई है ये चिपकेगा नहीं इसमें। अब इसे देखिए हमें उठा लेना है, ठीक है। ऐसे ही हम इसे ले लेंगे। देखिए ऐसे ही हिलाते हुए से हम उठाना है, आप देख सकते हैं। अब इसे हम हाथ में ऐसे ही ले लेंगे, ठीक है। देखिए अब इसे हम कढ़ाई में डाल देंगे ऐसे। अब इसे हमें घुमाते हुए इसको हम साइड में करके आपको दिखाते हैं हम इसको कैसे तैयार कर रहे हैं। देखिए अब इसे हम पलाट देते हैं, हल्का सा ही हमें इसे सेक के तैयार करना है। आप देख सकते हैं इसे केवल हल्का सा ही सेकना है, ज्यादा नहीं सेकना है कि इसे हम मोड़ सके। देखिए अब इसे हम देखिए इसे हमने कम पे, चूल्हे को हमने एकदम कम पे रखा है, हमें ज्यादा पे नहीं रख के इसको करना है। केवल इसको हल्का हल्का सा हमें सेकना है कि हम इसे मोड़ सके, बस उतना ही हमें इसे सेक के तैयार करना है। हम चीज पिज्जा बना रहे हैं। देखिए हमने हल्का सा आटा इसलिए लगा दिया था कि ये नीचे चिपके ना। अब देखिए ऐसे ही इसे हम हिलाते हुए हल्का हल्का सा करके तैयार करके निकाल लेंगे। देखिए इसे हल्का हल्का सा ही करना है। देखिए ये तैयार हो गया है, इससे ज्यादा हमें इसको नहीं सेकना है। आप देख सकते हैं ये ऐसे तैयार हो चुका है। अब इसे हम प्लेट में अलग निकाल लेते हैं। अब चूल्हे को हम बंद करते हैं। दूसरे वाला जो दूसरा हमने रखा है दूसरे वाले को तैयार कर लेते हैं रोटी बना के। देखिए ये दूसरा वाला है, इसको भी हम बेल के बड़ा सा रोटी के जैसे बेल के तैयार कर लेंगे। देखिए इस पे हमने मैदा लगा लिया, ठीक है। अब इसे हम बेल के ऐसे ही बड़ा कर लेंगे। देखिए ऐसे करते हुए इसे हमें बड़ा कर लेना है। चीज पिज्जा इस तरीके से आप बनाएंगे, बहुत ही बेहतर और बन के तैयार होगा। देखिए हमने इसे ऐसे ही करते हुए हमें बेल के इसको बड़ा कर लेना है। देखिए हमने कढ़ाई ले रखी है, हम कढ़ाई में ही आज चीज पिज्जा बनाएंगे। देखिए हमने रोटी बड़ी सी तैयार कर ली, आप देख सकते हैं इतना ही मोटा होना चाहिए। अब इसे हम लेके ऐसे ही हम इसे उठा के और कढ़ाई में फैला देंगे। इसे देखिए अब इसे हमने कढ़ाई में फैला दिया। देखिए हमने इसे फैला दिया। अब इसे हम लेके स्पून की सहायता से, फोक वाले से, देखिए डायरेक्ट हम इसे को कढ़ाई में ही बनाएंगे, हम मतलब वो नमक वगैरह नहीं डालेंगे, ठीक है। हमने देखिए ये फोक वाला स्पून ले रखा है। अब इसको हम ऐसे ही अच्छे से इसे करते हुए कर देंगे, नहीं तो क्या होगा कि ये फूलना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। ऐसे कर देना है, नहीं तो ये रोटी फूलने लगेगी, इसलिए इसको फूलना नहीं है। ऐसे करते हुए अच्छे से हम कर लेंगे। इस तरीके से बनाएंगे तो चीज पिज्जा बहुत ही बेहतर बन के तैयार होगा। इस तरीके से जरूर बनाएं।
देखिए इसको हम लगातार ऐसे ही करते हुए कर देंगे। देखिए ऐसे ही होना चाहिए, नहीं तो आप इसे अच्छे से अगर नहीं करेंगे इस तरीके से तो क्या होगा कि ये फूल जाएगा, तो ये फूलना नहीं चाहिए, ठीक है। ऐसे करते हुए अच्छे से हम इसको कर देंगे। देखिए हमने कढ़ाई में नीचे तेल लगा रखा था, पहले से ही हमने इसमें नीचे तेल लगा दिया। अब देखिए ऐसे ही करते हुए इसे हमें बराबर मतलब बारीकी से अच्छे से हमें इसे ऐसे ही करते हुए इसकी कुचाई कर देनी है। देखिए आप देख सकते हैं हमने इसे फोक से कैसे लगातार एक तरह मतलब लगातार इसे ऐसे ही करते हुए अच्छे से कर लेना, नहीं तो ये फूलने लगेगा तो pizza जो है अच्छा बन नहीं पाएगा। देखिए हमने इसको अच्छे से कर दिया। अब इसके ऊपर हम चीज डालेंगे। देखिए हमने अच्छे से इसकी कुचाई कर दी है। देखिए हमने इसकी अच्छे से कुचाई कर दी है और हमने ये चीज ले रखा है। अब इसमें से हम चीज को लेते हैं और तोड़ तोड़ के हम इसे रख देंगे ऐसे ही। देखिए देखिए हमने ये अमूल कंपनी का ले रखा है। अब इसको हम तोड़ तोड़ के अच्छे से ऐसे ही इसे डाल देते हैं। देखिए इस तरीके से हम इसे अच्छे से फैला देते हैं। देखिए आप चीज स्प्रेड भी ले सकते हैं, हमारे पास नहीं था तो हमने हमारे पास वो नहीं था तो हमने ये ले लिया है। अब देखिए हमने इसे डाल दिया। अब इस पे से हम दूसरी जो रोटी हमने तैयार किया है अब वो हम रख देंगे इसके ऊपर। देखिए ये जो दूसरी रोटी है इसे हम रख देते हैं। देखिए अब इसे हम ऐसे ही इसे मोड़ के ऐसे करके हम इसे कोने से दबा देंगे, क्योंकि जो हम तैयार करेंगे तो ये चीज बाहर ना निकले। देखिए ऐसे ही करके हम इसे मोड़ लेते हैं दोनों हाथों से। देख सकते हैं आप, ऐसे ही इसे हमें सील करना है। देखिए इस तरीके से आप pizza बनाएंगे, बहुत ही बेहतर pizza बनके तैयार होगा। ऐसे ही घुमाते हुए हम देखिए अब इसको हमने सील कर दिया है, लेकिन हमें क्या करना है, कोने पे भी अच्छे से इसे कोचना है। इस तरीके से हम कोच देंगे तो ये रहेगा कि ये ज्वाइंट हो जाएगा, ठीक है, ये छूटेगा नहीं। नहीं तो क्या होगा कि इस चीज जब पकना मतलब pizza पकना शुरू हो जाता है तो चीज बाहर निकलने लगेगा, ठीक है। इसलिए हमें इसे ऐसे ही कोने पे भी कोच देना है कि अच्छे से ये सील हो जाए, ठीक है। देखिए आप देख सकते हैं हम इसे ऐसे ही, इसे भी हमें बीच में भी जो रोटी हमने तैयार की है इसे भी बीच में हमें ऐसे ही कोच देना है। देखिए ऐसे कर देना है, ठीक है। अब इसे हम किनारे पे भी देखिए, ये इस तरह से कर देने से ये होगा कि ये फूलेगा नहीं, अच्छे से पक के तैयार होगा pizza. देखिए हमने चारों तरफ अच्छे से इसे कोच दिया। अब इसे साइड पे हमें चारों तरफ कोच के तैयार करना है, मतलब कर देंगे तो ये सील हो जाएगा। देखिए हमने ये टमाटो सॉस ले रखा है, इसको हम डाल देते हैं इसके ऊपर। आप pizza sauce भी डाल सकते हैं। देखिए हमने इसको इतना डाल दिया। अब इसे अच्छे से हम मिला देते हैं इसके ऊपर। देखिए हमने ये फोर्क जो ले रखा है, इसी की सहायता से हम इसे अच्छे से मिला देते हैं। देखिए देखिए अब इसके ऊपर से भी हम चीज स्लाइस जो है वो लगा देते हैं। देखिए हमने जो अंदर भी हमने ढेर सारा चीज डाल रखा है, अब ऊपर भी हम थोड़ा थोड़ा तोड़ के ऐसे ही डाल देते हैं। देखिए इसे अच्छे से हमें लगा देना चीज को, क्योंकि हम चीज पिज़्ज़ा बना रहे हैं। देखिए ऐसे ही इसे हम लगा देते हैं, ठीक है। ये लग गया। देखिए हमने ये प्याज हमने प्याज ले रखी है, ठीक है। अब इसे हम ऐसे ही लगा देते हैं प्याज को। देखिए ऐसे ही लगा के अब इसे हम ऐसे सजा देंगे pizza को। देखिए ये रही प्याज, अच्छे से लगा देते हैं। देखिए बीच में भी लगा देते हैं ऐसे ही। प्याज लगा देने से स्वाद बढ़ जाता है। इस तरीके से आप प्याज को लगा दें। देखिए हमने प्याज लगा दिया। अब हम शिमला मिर्च हमने ले रखा है काट के। देखिए ऐसे ही हम शिमला मिर्च को भी ऐसे ही करते हुए देखिए हमने इसको सजा दिया। अब इस पे हम जो लाल मिर्च हमने ले रखी है अब इसको हम डाल देते हैं। देखिए देखिए अब इसके ऊपर से एरोगेनो डाल देते हैं इसे। देखिए अच्छे से इसे हम, बस इतना ही, अब नहीं, अब इसे हम देखिए हमने इसको तैयार कर लिया। अब इसको हम ढक देंगे ऐसे ही। आज हम कढ़ाई में बना रहे हैं चीज पिज़्ज़ा। अब इसको हम चूल्हे पे रख के कम पे ही, ज्यादा तेज पे नहीं रखेंगे क्योंकि हमने इसे कढ़ाई में रख के बना रहे हैं। तेज पे रखेंगे तो ये नीचे से जल जाएगा। कम पे ही रख के हमें इसको पंद्रह मिनट तक मतलब पकाएंगे हम पिज्जे को। देखिए आपको दिख रहा होगा हमने चूल्हे पे कढ़ाई को रख दिया है। अब चूल्हे को हम ऑन कर देते हैं। कम पे ही रख के हम पंद्रह मिनट तक इसे पक तैयार करेंगे पिज्जे को। देखिए पंद्रह मिनट बाद हमने चेक किया, pizza नहीं तैयार था। हमने इसे तीस मिनट तक रखा है, pizza तैयार हो चुका है। अब इसे हम चूल्हे को बंद कर देते हैं। अब हम इसे हमने प्लेट ले रखा है, प्लेट में हम निकाल लेते हैं। चीज पिज़्ज़ा हमारा रेडी हो चुका है।
देखिए इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं। ऐसे ही उठाते इसे हम प्लेट में रख लेते हैं। देखिए गर्मा गर्म pizza जो है रेडी हो चुका है। देखिए हमने ये चाकू ले रखा है, अब इसे हम काट लेते हैं इसको। देखिए ऐसे ही करते हुए इसे हम पकड़ के ऐसे ही इसे चाकू से हम काट लेते हैं। देखिए pizza हमारा रेडी हो चुका है, आप देख सकते हैं। हम आपको दिखा रहे हैं काट के। तुरंत हमने निकाला है इसे कढ़ाई से। पूरा टोटल आधा घंटा लग गया है इसे पकने में। हमने पंद्रह मिनट बाद हमने चेक किया, अच्छे से नहीं पका था। हमने इसे तीस मिनट मतलब आधा घंटा पूरा पकाया है। pizza एकदम रेडी है। देखिए हमने इसे काट के तैयार कर लिया है। आप देख सकते हैं चीज पिज़्ज़ा कैसे रेडी हो गया है बनके। देखिए आपको हम दिखा देते हैं। देखिए अगर आपको रेसिपी समझ में आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।